अजसी तोनु पठान कोड़ दे एक अजेहे मंदर दे दर्शन दिदार कराउन दे ले लेके जा रहे हैं जिस्दा इतिहास चार सो साल पुराना है काशी से जोसित पुरुष इस्थान को खोजते हुए यहां पहुंचे थे वे थे बबाबा शितल भारती बबाबा मुकुंद भारती और बबाबा विश्टु भारती जी उन्होंने सरवकृत्म यहां करके इस्थान के खोज़ किये और शाली ग्राम के लाजित क्याम यहां पे दर्शन करवाते हैं और उन्होंने अपने जटाओं से निकालके यहां विराजित किये यह खोली से एक दिन पहले यहां पे खोली का देहन को रात को बड़ी धूम धाम से मनाया जाता है इसमें ठाकुर जी को एक पालकी में विराजमान करके बाहर निकाला जाता है बाहर जाके गनेश पोजन होता है और खोली का देहन होता है भगवान जी की आरती होती है और भक्त जन जो हैं ठाकुर जी की पालकी को अपने कंदों पर उठा के भगवाद जी की जाए गोश करते हुए निकलते हैं जी मेरा नाम प्रणवेश कुमार शर्मा है और मैं इस मंदिर में महत्मीम नकता हूँ जी मंदिर जो हैं करीवन 400 वर्ष पुराना है और आसपास के एरिये से यहां चमबा हिमाचल परदेश से भी लोग यहां पे आते हैं दलाई से लोग यहां पे आते हैं और माथा टेकते हैं मनते करते हैं और उनकी जो मनोकामनाई हैं भगवान की क्रिपास से वो पूर्ण होती है क्या है तेहास क्या हैं ये मन्दीर करीवन चार सो वर्ष पुराना है काशी से जो सित पुरश इस्थान को खोईते हुए यहां पोंचे थे वे थे बबाबा शितल भारती बबाबा मुकुंद भारती और बबाबा विश्नु भारती जी उन्होंने सरव परत्म यहां करके इस् और कि जो है धेती हो गई कों से इस मंदीर में जओ यदो ऑबाचो कि चाहिक को होली से एक दिन पहले यहां पर खोली का देहन का उत्सव रात को बड़ी धूम-धाम से मनाया इसमें ठाकुर जी को एक पालकी में विराजमान करके बाहर निकाला जाता है बाहर जाके गनेश पूजन होता है और होली का देहन होता है भगवान जी की आरती होती है और भक्त जन जो है ठाकुर जी की पालकी को अपने कंदों पर उठाके बगवान जी की जाए घोश करते हुए निकलते हैं और हॉली का देहन उस समाप्त करके ठाकुर जी दवारा इस मंदिर में विराजित हो जाते हैं ता एसी पिंड हाडा दा ओ इतिहासिक मंदर जित्थे शाली ग्राम दे दर्शां करवाई जान देहन अते कहा जान दा है कि इत्थो दी होली देखन योग है पठान को उड़तो जैति शर्मा न्यूजेटरिंग पंजाब